हेलो एवरीवन, इस वीडियो में we will look at the legislature. Legislature जिसको कि parliament भी कहते हैं, इसमें president और दो हाउसेज आते हैं, rajya sabha और lok sabha. So we will know about them. So parliament का काम क्या होता है? लॉज या रूल्स बनाना। लॉज और रूल्स चाहिए क्यों? ताकि हमारी कंट्री अच्छे से काम कर सके। तो क्या हम हमेशा लॉज ही बनाते रहते हैं? ऐसा है कि जैसे जैसे टाइम चेंज होता है हमें बेटर law की ज़रूरत होती है, तो वैसे ही parliament हमारे लिए नए law बनाती है। तो ये law बनाती कैसे है? Two houses of parliament. Parliament को अलग-अलग कंट्री में अलग-अलग नाम से बुलाया जाता है। parliament बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है डेमोक्रेसीज में। ज़्यादातर मॉडर्न डेमोक्रेसीज ने parliament के पावर को दो पार्ट में डिवाइड किया है। इनको चेम्बर या हाउसेस कहते हैं। हमारी कंट्री में भी दो हाउसेस हैं। एक है काउंसिल ऑफ स्टेट यानी rajya sabha, इसको अपर हाउस भी कहते हैं, और दूसरा है हाउस ऑफ द पीपल यानी lok sabha, और इसको लोअर हाउस कहते हैं। सो ये है parliament की बिल्डिंग। इसी में rajya sabha और lok sabha के मेंबर बैठते हैं। lok sabha में टोटल 552 सीट्स होती हैं और rajya sabha में 250 सीट्स हैं। lok sabha में जो मेंबर्स होते हैं उनको हम लोग डायरेक्टली इलेक्ट करते हैं, यानी ये लोग हमारी वोटिंग की वजह से lok sabha में गए हैं। जो 2019 में इलेक्शन हुए थे जिसमें कि नरेंद्र मोदी दोबारा प्राइम मिनिस्टर बने थे, वो इलेक्शन हुआ था lok sabha के लिए। lok sabha में इलेक्शन हर पाँच साल में होते हैं या उससे पहले भी हो सकते हैं अगर पीएम चाहते हैं। rajya sabha में लोग इनडायरेक्टली इलेक्ट होते हैं। इनडायरेक्टली बोले तो इनको वो लोग इलेक्ट करते हैं जिनको हमने इलेक्ट किया हुआ है। Make sense? जैसे हमने पढ़ा था जब स्टेट में इलेक्शंस होते हैं जिनमें हम स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के लिए मेंबर्स चुनते हैं, फिर जब ये मेंबर्स जीतते हैं और लेजिस्लेटिव असेंबली में जाते हैं तो ये मेंबर्स को वोट देना होता है और चुनना होता है कि वो rajya sabha में अपने स्टेट से किसको भेजेंगे। यानी हर स्टेट के लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर वोट करते हैं और अपने स्टेट से rajya sabha के मेंबर्स को चुनते हैं। ये होता है इनडायरेक्ट इलेक्शन। तो हर स्टेट का अलग-अलग नंबर है कितने मेंबर्स वो rajya sabha में भेज सकते हैं। तो इन दोनों हाउसेस में ज़्यादा पावरफुल कौन सा होता है? आपको लग रहा होगा rajya sabha के पास ज़्यादा पावर्स होंगे क्योंकि भाई अपर हाउस नाम है, बट ऐसा नहीं है। ये बस नाम पहले से यूज़ हो रहा है इसलिए इसको अपर हाउस कहते हैं। बाकी ज़्यादा पावर lok sabha के पास है। सो लेट्स सी law बनता कैसे है। तो पहले एक bill आता है और फाइनली जब ये parliament से पास होता है तभी ये bill law बनता है। तो होता क्या है कि पहले किसी भी हाउस का, चाहे lok sabha का या rajya sabha का, इनका कोई मेंबर bill लाता है किसी पर्टिकुलर चीज़ के बारे में कि चलो लेट्स डू दिस बिकॉज ये अच्छा है कंट्री के लिए, लोगों के लिए। अब इस bill पे डिस्कशन होता है उस हाउस में बहुत टाइम तक, उसके बाद इस पे वोटिंग होती है। If majority members are okay with the bill तो bill पास हो जाता है। If they are not ready then bill finish, उसका कोई फ्यूचर नहीं। अगर bill पास हो गया तो ये दूसरे हाउस जाता है और वहाँ भी सेम डिस्कशन होती है और फिर से वोटिंग होती है। और अगर bill यहाँ से भी पास हो गया तो ये जाता है president के पास, और जब president एक्सेप्ट कर लेता है तो ये bill law बन जाता है। और अब ये law बनने के बाद इसको पूरी कंट्री को मानना पड़ता है। सो लेट्स सी ये law बनने में प्रॉब्लम कहाँ से आ सकती है। तो कोई भी bill को law बनने के लिए दोनों हाउस से bill पास होना चाहिए। तो ये हो सकता है कि एक हाउस ने bill पास कर दिया है बट दूसरा हाउस में वो bill पास नहीं हो पाया। तो ऐसे केस में जॉइंट सिटिंग होती है, यानी कि ये दोनों हाउसेस के मेंबर साथ में बैठ के डिसीजन लेते हैं, साथ में बैठ के वोटिंग करते हैं। और अब वोटिंग होगी तो lok sabha में ज़्यादा लोग होते हैं और rajya sabha में कम। तो जब वोटिंग के थ्रू डिसीजन होगा, जो lok sabha के मेजॉरिटी ऑफ मेंबर्स का डिसीजन होगा उन्हीं का व्यू डोमिनेट करता है। तो जॉइंट सिटिंग जब होगी तो lok sabha के पास ज़्यादा पावर्स होंगे। और एक और केस है, जब मनी से रिलेटेड कोई law बनाना होता है तो इसमें भी lok sabha की ज़्यादा पावर है, क्योंकि सिर्फ lok sabha का मेंबर मनी से रिलेटेड bill ला सकते हैं, rajya sabha के मेंबर मनी से रिलेटेड कोई bill नहीं ला सकते। तो पहला तो यहीं पे डिफरेंस आ गया। और जब lok sabha ने बजट या फिर कोई भी मनी से रिलेटेड law पास कर दिया तो rajya sabha उसको रिजेक्ट नहीं कर सकता। rajya sabha सिर्फ उसको डिले कर सकती है चौदह दिन के लिए, या फिर कुछ चेंजेस वो सिर्फ सजेस्ट कर सकती है। बाकी lok sabha के ऊपर है, उसको चेंजेस एक्सेप्ट करना है नहीं करना है, इट डजेंट रियली मैटर। तो मनी से रिलेटेड bill में पूरी पावर्स lok sabha के पास हैं। सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट फंक्शन है lok sabha का कि ये काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को कंट्रोल करता है। ये कौन होते हैं? ये वो लोग हैं जो गवर्नमेंट को रन करते हैं। गवर्नमेंट का लीडर कौन होता है? प्राइम मिनिस्टर। और प्राइम मिनिस्टर हमारा lok sabha का मेंबर होता है। वही प्राइम मिनिस्टर बन सकता है जिसको majority of members of Lok Sabha accept करते हैं as prime minister, as the leader. अगर lok sabha के मेजॉरिटी ऑफ पीपल नहीं चाहते कि वो प्राइम मिनिस्टर बने तो वो प्राइम मिनिस्टर नहीं बन सकता है। Why do we need a parliament? तो इनका काम क्या होता है? कंट्री में जो भी लॉज होते हैं वो सब यही लोग मिलके बनाते हैं। और ये law बनाने का काम यानी लेजिस्लेशन का काम इतना इम्पॉर्टेंट है कि इसलिए इस असेंबली को legislature भी कहते हैं। तो दुनिया भर में जितने भी parliament होते हैं उनका काम है law बनाना पुराने law को चेंज भी कर सकते हैं या पुराने law को हटाकर उनकी जगह नया law भी बना सकते हैं। parliament उनके ऊपर भी नज़र रखती है जो गवर्नमेंट चला रहे हैं, बोले तो prime minister and council of ministers as we read. और ये भी बात है कि जैसे गवर्नमेंट को अगर कोई भी मनी चाहिए गवर्नमेंट रन करने के लिए तो गवर्नमेंट को parliament का अप्रूवल लेना पड़ेगा। अगर उनको नहीं मिलेगा अप्रूवल वो एक भी रुपए नहीं स्पेंड कर सकते हैं। parliament सबसे बड़ा फोरम है डिस्कशन और डिबेट का। यहाँ पे लोग डिस्कस कर सकते हैं पब्लिक इश्यूज़ के बारे में या कंट्री में कोई भी प्रॉब्लम है किसी भी चीज़ के बारे में, be it national security, food insecurity या फिर कहीं नेचुरल कैलामिटी हो गई, तो इन सब के बारे में यहाँ पे जो मेंबर्स होते हैं वो आपस में डिस्कस करते हैं ताकि वो मिनिस्ट्री से या किसी से भी जानकारी ले सके कि आखिर वो इन सब के बारे में क्या कर रहे हैं। तो बहुत बड़े बड़े डिसीजन लिए जाते हैं lok sabha में, rajya sabha में, और so it's quite nice to study all of it. So अगर आपको कोई डाउट है you can always ask. Hope you all liked it. Have a great day. Bye.